तो हेलो व्हाट्सअप, कैसे हैं आप सब? हाँ जी मित्रों, so let's do the MCQs of RTP May 24। सारे के सारे बच्चे आ जाओ, मेक श्योर आप वीडियो पे अपनी अटेंडेंस जरूर लगा दें, वीडियो को लाइक करके, ताकि ये बाकी CA final स्टूडेंट्स तक भी पहुंच जाए। ठीक है sir, let's begin with the video. और हाँ, चैनल को अगर बिना सब्सक्राइब करे वीडियो देख रहे हो तो भाई साहब आकाश सर कहते हैं अच्छा नहीं होता, ठीक है, तो जरूर सब्सक्राइब ऑल्सो द चैनल। अब देखो सर क्या है, पहला पार्ट आता है part number A, MCQs integrated case scenario. यार इंटीग्रेटेड केस सिनेरियो के साथ ना मेरी एक अप्रोच रही है फ्रॉम द स्टूडेंट डेज कि मैं ना ऊपर वाला केस स्टडी पढ़ने में बहुत थक जाता हूँ, तो मैं सोचता हूँ पहले क्वेश्चंस कर लेते हैं, क्वेश्चंस करने के बाद जरूरत लगी तो केस स्टडी देख लेंगे। क्या आपको भी अप्रोच ठीक लगती है? हाँ सर ये बढ़िया है। आ जाओ मेरे साथ question number 1। Audit team of BCD and company were not sure which materiality to choose to evaluate the effect of identified misstatements on the audit and of uncorrected misstatement, if any, on the financial statement in order to form the opinion and provide a reasonable assurance about whether financial statements are free from material misstatement, whether due to fraud or error. आप audit टीम को गाइड करो by selecting a appropriate option. ये कह रहा है स्पेशल पर्पस फाइनेंशियल स्टेटमेंट। आए स्पेशल पर्पस फाइनेंशियल स्टेटमेंट कहां से आ गया? क्वेश्चन में स्पेशल पर्पस है क्या? क्वेश्चन में स्पेशल पर्पस है क्या? These financial statement जिनका आप audit कर रहे हो will be as per the Dutch GAAP and terms and conditions specified in contract. Oh my God, CRC, टर टर टर, क्रेडिटर, रेगुलेटर, कॉन्ट्रैक्टर। तो यहां आपका SA 800 एप्लीकेबल होगा। अब मुझे बताओ SA 800 में मटेरियलिटी के बारे में क्या ख्याल था? ये कहता है management may agree with the intended user कि इस थ्रेशोल्ड से नीचे हम मिसस्टेटमेंट को करेक्ट नहीं करेंगे। भले ही आपको याद है ये वाली बात, भले ही उन्होंने एग्री कर रखी हो, बट इससे फर्क नहीं पड़ता, हम अपनी मटेरियलिटी एज पर 320 निकालेंगे। Existence of such threshold does not relieve the auditor from the requirement of SA 320 for planning and performing the audit. तो मेरे हिसाब से तो ऑप्शन ए ही सही है। मैनेजमेंट में एग्री, वही बात लिखी है, existence of such threshold is sufficient to comply. नहीं भाई साहब, हमें 320 के हिसाब से अलग से मामला करना पड़ता है। सेकंड केस ये गलत हो गया। C, in case of SPFS misstatement based on consideration of financial information needs of intended users are considered material and pervasive. However, auditor needs to follow threshold limit provided in terms of contract. ऐसा कुछ नहीं होता, हमें खुद materiality निकालनी पड़ती है as per SA 320. Auditor is required to comply with each requirement of SA unless uh, audit of SPFS requirement of 320 are not applicable. गलत। So the right answer will be option number A. अगर आपको एक बार अपनी इसको किताब में देखना है तो फटाफट आ जाओ किताब में SA 800 के ऊपर सारे के सारे बच्चे फटाफट आ गए सर। जब SA 800 की हम बात करते हैं और बात करते हैं मटीरियलिटी की, तो देखो क्या कहता है। ये कहता है management can agree a threshold जिसके नीचे मिसस्टेटमेंट को हम करेक्ट नहीं करेंगे, बट इसका मतलब ये नहीं है आप 320 के हिसाब से मटीरियलिटी ना निकालो, निकालनी पड़ेगी। So the right answer will be option number A. ठीक है सर, मजा आ गया सर, ये तो नोट से डायरेक्ट क्वेश्चन मिल गया हमको। अब आ जाओ question number 2।
Mister Manish, audit manager of BCD and company, objected to the insertion of other matter para. अब सर ये कहता है अदर मैटर पैरा डालने की जरूरत नहीं है in case of a special purpose framework. तो मैं एक बात बताऊं ना, जब आप ऐसे 800 पढ़ते हो, ठीक है, आपको पता है उसके अंदर लिखा होता है restriction on distribution and use, ये लिखा होता है कि ये स्पेशल पर्पस फ्रेमवर्क के लिए ब-, हिसाब से बने तो they may not be suitable for any other purpose. क्या ऐसे 800 में आईसीएआई ने बताया कौन सा पैरा ऐड करेंगे? The answer is no. But जब हम पढ़ते हैं ऐसे 706, तो आप मुझे बताओ ईओएम पैरा के अंडर क्या ये ऐसे वाली बातों में लिखा है? हाँ, जब आप ईओएम पैरा पढ़ते हो तो उसमें तीन बातें लिखी है ऐसे से रिलेटेड। ऐसे 210, उसमें क्या था sir? FRF prescribed by law regulation would be unacceptable. तो जब भी आप उसमें एडिशनल डिस्क्लोजर डलवाते हो अपने, अ, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को ट्रू एंड फेयर व्यू देने के लिए, उन एडिशनल डिस्क्लोजर्स पे यूजर्स का ध्यान आकर्षित करने के लिए आप इसमें ईओएम पैरा डालते थे। फिर इसमें आता था SA 560 subsequent events. Sir ये कौन से सबसीक्वेंट इवेंट्स की बात होती थी? Facts which become known to the auditor after the date of audit report. And last में आता था SA 800 कि जब भी स्पेशल पर्पस फाइनेंशियल स्टेटमेंट होंगे तो इस चीज के ऊपर लोगों का अटेंशन ड्रॉ करने के लिए आप ईओएम पैरा डालेंगे। तो अगर आप चाहो तो एक बार अपने एसए के नोट्स में देख सकते हो, FRF prescribed by law regulation would be unacceptable, but फिर भी अगर आपने एडिशनल डिस्क्लोजर डलवाए हैं और आप लोगों का ध्यान आकर्षित करना चाहते हो तो आप ईओएम पैरा डाल सकते हो। Second case special purpose framework के लिए ईओएम पैरा डाला जाता है। And third case facts which become known to the auditor after the date of audit report, and आप नई audit रिपोर्ट देते हो तो उसमें भी आप ईओएम पैरा डालते हो। So the right answer in this case would be what? ये कहता है आप ओम पैरा डालोगे, मैंने कहा गलत। अगला कहता है to avoid the misunderstanding auditor shall mention that financial statements are prepared as per a special purpose framework, therefore may not be suitable for any other purpose in management responsibility section. भाई साहब मैनेजमेंट की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है इस पे, ठीक है। फिर उसके बाद कहता है may consider appropriate to indicate as a key audit matter. नहीं भाई साहब, ये की audit मैटर नहीं है। लास्ट में आता है EOM para, answer is yes, आप इस केस में ईओएम पैरा डाल के चलोगे। अब कई सारे बच्चों के मन में आएगा डाउट, सर डाउट क्या है, इधर आ जाओ, तुमसे पहले तुम्हारा डाउट मैं तुमको बताता हूं। ये देखो, जब हमने ईओएम पैरा के क्वेश्चंस करे, ठीक है, सीए ललिता वाला क्वेश्चन किया था, इसने कहा था कि she chooses to accept an audit जहां पे आपका फाइनेंशियल स्टेटमेंट कैसे बन रहे लोन एग्रीमेंट के हिसाब से। तो उसने कहा मैं ये फैक्ट बताऊंगी कि मैंने एक ऐसा audit एक्सेप्ट किया जिसमें स्पेशल पर्पस फ्रेमवर्क यूज हो रहा है in the other matter para, तो क्या ये अप्रोप्रिएट है? यहां पे आईसीएआई ने कहा answer is yes appropriate. But एक बात बताओ, क्या ये ओम पैरा अलर्ट करने के लिए यूज कर रही है, बस ये बताने के लिए यूज कर रही है कि इसने ऐसा एंगेजमेंट एक्सेप्ट किया है? सिर्फ ये ऐसा बताने के लिए कर रही है कि इसने ऐसा एंगेजमेंट एक्सेप्ट किया, ये अलर्ट करने के लिए नहीं। अलर्टिंग द यूजर्स के लिए हमेशा emphasis of matter para use किया जाता है। क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर। तो ये एक बेसिक सा पॉइंट प्लीज ध्यान में रख के चलिएगा। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर 3, मिस्टर चित्रांग।
अच्छा, अभी तक हमने क्वेश्चन ना ढंग से पढ़ा भी नहीं है, हम करे जा रहे हैं। Mister Chitrang, the audit manager at BB and Associates, yes people, is seeking your guidance in drafting separate opinions on the cash flow statement and other financial statement. Guide the audit manager by selecting an appropriate option. मुझे एक बात बताओ, कैश फ्लो स्टेटमेंट क्या है सर? क्या कैश फ्लो स्टेटमेंट को मैं बोल सकता हूं ये एसएफएस है, single financial statement? Answer is yes. तो ये कह रहे हैं क्या मैं कैश फ्लो स्टेटमेंट पे सेपरेट ओपिनियन दे सकता हूं? तो देखो क्या कहता है, when the auditor considers it is necessary to express a adverse or disclaimer of opinion, यानी impact is both material as well as pervasive. Report shall not include an unmodified opinion with respect to the same FRF on a single financial statement or a SEFS. क्या यही बात हमने SA 805 में पढ़ी थी? आंसर इज यस, यही बात पढ़ी थी। तो एक बार क्वेश्चन में देखें क्या, क्वेश्चन में देखें क्या क्या इन्होंने एडवर्स ओपिनियन दिया है क्या। देखो कहां लिखा है, मिस्टर शुभम भाई साहब मैं भी आ गया, बीबी सर भी आ गए, तो हमारे ही क्वेश्चन है। वेरी गुड आईसीआई। अब, अब देखते हैं क्वेश्चन में कहां लिखा है एडवर्स ओपिनियन के बारे में। हम्म, while issuing the report BCD and company inserted an Om para, ये वाला बात हमने ऑलरेडी डिस्कस कर ली। On the other hand, BB and Associates decides to issue an adverse opinion all the financial statement except cash flow. मुझे एक बात बताओ, ऐसा हो सकता है क्या कि पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट खराब बने बट कैश फ्लो ठीक बना उनमें से? पॉसिबल ही नहीं है, पॉसिबल ही नहीं है। So the right answer will be option number A only. आप कैश फ्लो स्टेटमेंट पे अनमॉडिफाइड ओपिनियन नहीं दे सकते, ठीक है। तो ए ही आपका सही आंसर हो जाएगा। बी और बी सी डी भी एक बार देख लेते हैं, इनमें क्या क्या गलत है। Expression of disclaimer of opinion regarding the results of operation and cash flows where relevant, कह रहा है कैश फ्लो दे दिया, and unmodified opinion on financial position is allowed, but इस चीज का इससे कोई लेना देना ही नहीं है। ये बात भी सही है बट इसका क्वेश्चन से कोई लेना देना ही नहीं है। Expression of unmodified opinion on financial statements prepared under a given FRF and within the same report, expression of adverse opinion on the same financial statement is permissible. भाई ऐसे नहीं पॉसिबल है, ठीक है, कुछ भी मतलब ऐसे कुछ भी लिख रहे हैं, इनको लग रहा है हम बिना पढ़े आ गए हैं, ठीक है। लास्ट में एडवर्स ओपिनियन और disclaimer of opinion relating to specific matter given in the basis for opinion section does not limit the responsibility to issue an unmodified opinion, कुछ भी। तो sir the right answer will be option number A. जो बच्चे पढ़ के आए हैं उनको ऑब्वियसली पता लग गया होगा, ए पढ़ के पता चल जाता है कि हाँ ये सही है, बाकी चीजें बस कंफ्यूज करने के लिए गया है। भाई साहब मैं बोल रहा हूँ पिघलना नहीं है, ठीक है, पिघलना नहीं है, कितना ही तुमको कंफ्यूज करने की कोशिश करे पिघलना मत, बहुत चालाक हो गए हैं ये। अगली चीज, company has violated the provisions of Companies Act by not appointing an internal auditor. ठीक है sir, which of the following statement is likely to be a correct reason necessitating the appointment of internal auditor and for the matters relating to appointment of internal auditor for financial year 22-23?
Described situation in as per the law. तो सारे बच्चे मुझे एक बात बताओ, हमें इंटरनल ऑडिटर अपॉइंट करना पड़ता है, ये बात कहाँ लिखी है? सेक्शन नंबर 138, ठीक है। उसके अंदर लिखा होता है कि अगर कोई लिस्टेड कंपनी है तो वो अपॉइंट करेगी, अगर तो कोई पब्लिक कंपनी है तो वो अपॉइंट करेगी। उसमें चार लिमिट दे रखी होती है, 25, 50, 100, 200। पिछले साल की 25 के होते थे डिपॉजिट्स, 50 की पेड अप शेयर कैपिटल, 100 की होती थी बोरोइंग्स एंड 200 की होती थी हमारी टर्नओवर। एंड यही अगर कोई प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, इसके अंदर बस दो ही लिमिट्स आती थी, 100 और 200, यानी इसमें बोरोइंग्स और टर्नओवर की लिमिट आती थी। तो फटाफट एक बार देख लेते हैं सर इन्होंने कौन सी लिमिट की बैंड बजाई है। आओ मेरे साथ, मेरे साथ आओ मेरे दोस्तों। Mister Ayush, the proprietor of BCDN company, was appointed to audit the financial statement of a private limited company. Oh, अब जो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है सर, इसके केस में हमें कौन सी लिमिट्स देखनी होती है? 100 करोड़ और 200 करोड़ वाली। कौन से ईयर के लिए अपॉइंट हो रहे हैं? फाइनेंशियल ईयर 22-23। तो 22-23 के लिए लिमिट्स कौन सी देखेंगे? 21-22 वाली। अब 21-22 में क्या इनकी टर्नओवर 200 करोड़ से ज्यादा है? हाँ सर है। क्या बोरोइंग 100 करोड़ से ज्यादा है? नहीं सर, क्योंकि इनकी टर्नओवर 200 करोड़ से ज्यादा है तो इनको अपॉइंट करना जरूरी है इंटरनल ऑडिटर, ठीक है। एंड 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 इनमें इनकी जो बोरोइंग्स हैं, बोरोइंग्स इतनी ही थी पिछले साल, 75 करोड़ ही थी या 100 करोड़ से भी बढ़ गई थी? Company had been enjoying credit facilities of 75 crore. These were enhanced to 100 crore at the beginning of financial year 2020. तो मतलब इस साल ही हुई है, ठीक है, बस इतना ही है। तो मेरे हिसाब से टर्नओवर की वजह से इनका मामला बढ़ना चाहिए। तो देखें आंसर में क्या देखा है, required to appoint the internal auditor during the year financial year 22-23 because it had fulfilled the necessary condition of turnover in 21-22. Such an internal auditor may be either an individual or partnership firm only. भाई ये मेरे को ऑप्शन ठीक लग रहा है। बी में देखते हैं, कहता है आपको 22-23 में अपॉइंट करना है क्योंकि आपकी 22-23 की लिमिट क्रॉस हो गई। बिल्कुल भी नहीं, पिछले साल की लिमिट देखी जाती थी। अब आ जाओ सी में, company was required to appoint the internal auditor as it had fulfilled the necessary condition. ये कहता है इंटरनल ऑडिटर कोई इंडिविजुअल, पार्टनरशिप फर्म और बॉडी कॉर्पोरेट भी हो सकती है। भाई साहब ये डाला धर्म संकट में। आओ फटाफट देखते हैं प्रोविजन में क्या आपका बॉडी कॉर्पोरेट चलेगा क्या, क्या आपका body corporate as a internal auditor चलेगा क्या? सर बॉडी कॉर्पोरेट अगर याद रहे स्टैट्यूटरी audit में नहीं चलता, तो यहां अब हमको देखना पड़ेगा कि क्या बॉडी कॉर्पोरेट इसमें चलेगा। अभी देखते हैं। ला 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 ला, इंडिविजुअल फर्म और body corporate. Oh my God sir, ये तो बड़ा धर्म संकट है। हमको तो लगा जैसे audit फर्म में, जैसे audit फर्म में बॉडी कॉर्पोरेट अलाउड नहीं होता था, इंटरनल audit में भी अलाउड नहीं होगा। तभी मैंने तुम्हारे साथ ये खेला खेला, तभी मैंने तुम्हारे साथ ये खेला खेला। तुमको क्या लगा ऐसे ऐसे मजे मजे में हो जाएगी आरटीपी, कुछ नहीं सीख के जाओगे। अब बताओ ऑप्शन नंबर ए या option number C? Sir option number C. A गया पानी में छपैक, ए गया पानी में छपैक। अब आता है sir option number D, company was required to appoint internal auditor. ये तो गलत ही है, हमेशा पिछले साल का देखा जाता है। तो फोर्थ का right answer will be option number C. अब आ जाओ question number five, mister Anand, Anand ही Anand has performed various procedure during the course of audit. इनमें से बताओ कौन सा ऐसा प्रोसीजर है जो रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर नहीं है। तो रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर में जनरली यही सब चीजें आती है जिसमें आप चीजों को समझते हो, तो समझते हो और टेस्टिंग नहीं करते हो। टेस्टिंग किसमें होती है? फर्दर audit प्रोसीजर में। तो मुझे बताओ समझने वाले तरीके क्या होते हैं? सर एनालिटिकल प्रोसीजर से हम चीजों को अंडरस्टैंड करते हैं, तो ये तो चलेगा। इंक्वायरी से चीजों को समझते हैं, ये भी चलेगा। इंक्वायरी से चीजों को समझते हैं, ये भी चलेगा। बट जब आप एक्सटर्नल लीगल काउंसिल से कम्युनिकेशन कर रहे हो through a letter of inquiry, क्या आप basically test of details type की कुछ चीजें कर रहे हो? हाँ, this is a further audit procedure, तो ये रिस्क असेसमेंट प्रोसीजर में नहीं चलेगा। ठीक है, ठीक है सर। अब कुछ इंडिपेंडेंट एमसीक्यूज की बात कर लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन क्या कहता है? Safe health insurance companies working in the field of health insurance sector. इन्होंने एक क्लेम मैनेजमेंट सिस्टम ऐसा डाला है कि भाई जो भी इनकमिंग क्लेम्स होंगे उनको आइडेंटिफाई करेंगे। एक फॉर्म इशू होगा कस्टमर को जो साइन करके देगा, details will be verified by the system, मतलब इंसान को तो भगा ही दिया इन्होंने। यही system faster processing of claim करता है, एरर फ्री काम करता है और कस्टमर को भी मजा आ जाता है। तो बताओ ये कौन सा काम है? क्या ये इंटरनेट ऑफ थिंग्स है? मैंने कहा नहीं, कोई आईओटी डिवाइस की तो बात हो नहीं रही। क्या ये डेटा एनालिटिक्स है? Answer is no. But क्या मैं बोल दूं जो काम ह्यूमन करता था उसको आपने ऑटोमेट कर दिया? Answer is yes. So this is a robotic process automation. Power BI वाले डैशबोर्ड की बात भी यहां पे नहीं हो रही। ठीक है सर। अब आ जाओ question number seven. Bansal Arora and company is a firm doing the audit of Wool Limited, a sizable manufacturing company. Mister Bhavesh Bansal, an experienced partner, holds the responsibility to ensure कि जो आपकी एंगेजमेंट है वो एज पर पीआरएल रिक्वायरमेंट होनी चाहिए। ये बिल्कुल बात तो सही है भाई, ये काम एंगेजमेंट पार्टनर का ही होता है। हमने ये चीज एसक्यूसी वन में सीखी है। सही में काम अपना बढ़िया प्रॉपरली करता है, डायरेक्ट करता है, सुपरवाइज करता है और audit रिपोर्ट सही इशू हो रही है कि नहीं कर, देखता है। While conducting audit, engagement team को कई सारे कॉम्प्लेक्स इश्यूज मिले रिगार्डिंग द वैल्यूएशन एंड इस वजह से टीम में कुछ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन थे जहां एक कंटेंशियस सिचुएशन बनी। मुझे बताओ हम डिफिकल्ट और कंटेंशियस मैटर्स में क्या करते थे? सर कंसल्टेशन लेते थे। हम डिफिकल्ट और कंटेंशियस मैटर्स पे कंसल्टेशन लेते हैं तो बताओ क्या करना चाहिए? कह रहे फर्म्स की पॉलिसीज देखो कैसे डिफरेंस ऑफ ओपिनियन। अरे भाई चीज समझ ही नहीं आ रही ना तो पॉलिसी इसमें क्या करेगी, पहले तो चीज को समझना पड़ेगा। तो यहाँ पे कई बच्चों को डाउट आता है सर पॉलिसी के हिसाब से चलना चाहिए या कंसल्टेशन ले, मैंने कहा कंसल्टेशन। सेकेंड थिंग, क्या हम रिटर्न रिप्रेजेंटेशन ले ले, मैंने कहा बिल्कुल नहीं, वो नेसेसरी है but sufficient and appropriate evidence नहीं। थर्ड थिंग कहती है कंसल्टेशन लो और जो कंसल्टेशन से सीखो उसको डॉक्यूमेंट करना चाहिए, तो consultation would be the right answer. Communicate to the management बिल्कुल नहीं। So the right answer will be option number C. On difficult and contentious matter जो आपको समझ नहीं आ रहे हमें उस पर कंसल्टेशन लेनी चाहिए। अब आता है सर क्वेश्चन नंबर 8, ये कहता है एलेक्सा, एक तो एलेक्सा बोलते हैं ऐसा लगता है कुछ गाने बजा दो। Alexa private limited has been operating in India for past 15 years, 15 सालों से काम कर रही है। इसकी एक सब्सिडरी इंडिया में है, बाकी दो सिंगापुर और जर्मनी में है। जर्मनी, जर्मनी, जल्दी से बताना मुझे चैट बॉक्स में अगर आपको फिल्म का रेफरेंस समझ आया, ठीक है sir. Acquisition of the subsidiaries were gradual and control was obtained after initial investment. The statutory auditors have determined that all the group companies are significant. भाई सब जरूरी है कंसोलिडेशन के लिए, किसी को भी नहीं करोगे तो हम अपना ओपिनियन मॉडिफाई कर देंगे, ये कहने की कोशिश कर रहा है। For the year ended 31st March, audited financial statement of all the components were available except Germany. कहता है जर्मनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट अवेलेबल नहीं है and it won't be completed. वो कह रहा है audit भी कंप्लीट नहीं होगा before the release date of CFS of the parent company. Financial statements of the Germany company for consolidation, uh, क्योंकि अब अवेलेबल नहीं है, what can be the possible situation? कहता है, कहता है audit is in progress, financial statement subject to audit can be considered by auditor of parent company, audited and signed financial statements provided to auditor after the release of audited CFS. कैसी फालतू बातें कर रहा है, कह रहा है खाना बन जाएगा, ठीक है, छोले भटूरे बन जाएंगे, उसके बाद आप छोले खरीद लेना, ऐसे थोड़ी होता है। जब तक सब्सिडरी नहीं होगी तो मैं कंसोलिडेशन कैसे करूं? If the auditor does not receive the audited financial statement, उसको अपनी रिपोर्ट मॉडिफाई करनी चाहिए। आंसर is yes, क्योंकि आपके पास सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट, क्योंकि आप ऐसा कह लो ना, आपके पास क्योंकि आपके पास एविडेंस ही नहीं आ रहा, आपके पास क्योंकि पता चल ही रहा है कि सामने वाला कंसोलिडेशन प्रॉपरली नहीं कर रहा, तो ऑब्वियसली बात है आपको इसका इंपैक्ट कंसीडर करके, मटेरियल तो है ही, तो आपको ओपिनियन मॉडिफाई करना चाहिए। Third case, management should provide the management accounts to the auditor and auditor can mention in other matter para which is an acceptable. भाई सिंपल सी बात है, अदर मैटर पैरा हम नहीं डाल सकते अगर आप चीजों को मॉडिफाई करना चाह रहे थे, ठीक है। अदर मैटर पैरा में साफ साफ लिखा होता है कि अगर आप अपना ओपिनियन मॉडिफाई करना चाहते हो तो चुपचाप एज पर एस ए 705 करो, अदर मैटर इसका सब्सटीट्यूट वगैरह नहीं है, तो ये चीज तो नहीं कर सकते। लास्ट में कहता है इसके फाइनेंशियल जो अवेलेबल नहीं है उसको सीएफएस से एक्सक्लूड कर दो। बहुत ही बढ़िया, ये रह गया था सुनने के लिए। तो the right answer will be option number B, क्योंकि कंसोलिडेशन नहीं हुई और आपको दिख रहा है कंसोलिडेशन ढंग से नहीं हुई and impact is material, so definitely you will modify your report, ठीक है। So these were the MCQs. I hope आपको ये करके मजा आया हो। कहीं ना कहीं आपको ये चीज भी समझ आ गई होगी सर एमसीक्यूज करने के लिए सिर्फ नॉलेज नहीं, कहीं ना कहीं हमको थोड़ी शार्पनेस भी चाहिए, कहीं ना कहीं हमको थोड़ा ऑन द पॉइंट सोचने की कैपेसिटी भी चाहिए कि भाई हाँ थोड़ा सा सोचेंगे समझेंगे तब जाके एमसीक्यूज ठीक से होते हैं। एंड आई एम श्योर जितना आप चीजों को अच्छे से पढ़ते चलोगे, रिवाइज करते चलोगे, आपकी वो क्षमता बढ़ती जाएगी and you will be easily able to cater to the MCQs. तो यूं ही खुशी खुशी मन लगाकर पढ़ते रहे, खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो do like it and yes, stay subscribe to the channel for more such videos. लगे रहो।